सो हिलो फ्रेंट मैंने मीजी रॉहल दिवारी और यूरा चैम के यूटूब चैनल टेक्नीकल रॉहल दौस्तों आज यहां पर मैं आप से सांप्जिंग के जी सीरीज के लिए की स्मार्टफोन के बारे में बताने वाला हूं 2019 में या फिर 2020 में जिनको यहां पर लगातार security patch का जो update है वो मिलता रहेगा और मैं यह भी बताऊंगा कि इनको कितने कितने महीने के बीच में एक बार security patch का जो update है वो देखने के लिए मेंगा तो सारा चीज आप में आज में यहां पर बताने वाला हूँ अगर आप इस वीडियो को जरू से लगर के लास्टर जरूर देखते रहेगा तो दोस्तों यहां पर Samsung ने अपनी एक list निकाल दी है जिसमें उसने Samsung के कुछ J series की smartphone को select किया है जिसे उसे Android का security patch लगातार यहां पर देना है security patch अगर आप नहीं जाते हैं तो मैंने इसके उपर एक वीडियो बना रखी जिसमें मैंने especially Samsung J8 और J6 के उपर वीडियो बनाई है जिसमें मैंने अच्छी से रिफाइंड गया security patch क्या होता है तो आप जाकर के वहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए आपर बात करते हैं कि कौन कौन से वह Samsung के J series की smartphone है जिनको यहाँ पर select किया गया है Android के security patch का update देने के लिए तो सबसे पहला जो G series का smartphone है वो रखा गया यहाँ पर Samsung Galaxy J2 2018 model इसको भी यहाँ पर select कर दिया गया है Android के security patch का update देने के लिए regularly Samsung J4 है, J4 Plus है और J6 है और J6 Plus है जैसा कि मैंने आपको पहले बता चुका है और इनको अगर मैं time duration की बात करता हूँ कि लगभग आपको कितने time duration के बीच में या फिर कितने महीने के बीच में एक बार आपको Android के security patch का update देखने के लिए मिलेगा तो लगभग यहाँ पर जो date J7 Series का smartphone है J7 और J7 Pro है, J7 Duo है, J7 Max है इसको quarterly यहाँ पर Android के security patch का update देने के लिए select कर दिया गया है, इसको quarterly आपको लगभग 4-5 महिने में एक बार Android के security patch का update है वो देखने के लिए मिलेगा, चलिए बात करते हैं और इस smartphone की आगली जो smartphone है वो है Samsung का J7 Next, J7 Prime 2 और J7 Infinity यहाँ प अधर में बात करता हूँ कि कब तक और कितने कितने टाइम डूरेशन के बीच में आपको Android का security patch देखने के लिए मिलेगा तो लगभग आपको यहाँ पे तीन से चार महिने के बीच में आपको Android का security patch देखने के लिए जिससे आपकी जो प्रॉब्लम होगा होगी आपके phone में